तो बोर्ड पर normalization का मैंने formula लिख लिया है। थोड़ा मुश्किल, दिखने में मुश्किल लगेगा ये formula, लेकिन मैं इसको एक आसान से, एक इजीएस्ट वे में आपको समझाने वाला हूँ।
ये एक बेसिक सा मैंने एग्जांपल लिया टी ए। यदि हम उस फॉर्मूले को समझ गए हैं तो टी ए का मतलब है कि 0.1% of top students in all shift. इसी तरह से टी वाई का मतलब 0.1% of top student in your shift. तो 80 नंबर मान लेते हैं 0.1% वो बच्चे हैं जो जिनका एवरेज आया, और 82 नंबर मेरी वाली शिफ्ट में 0.1% बच्चे हैं, ये मान के चलते हैं। ए ए का मतलब एवरेज ऑफ ऑल शिफ्ट, मान लेते हैं एवरेज आया है 50 और एवरेज ऑफ योर शिफ्ट मान लेते हैं वो आया 54। आर एस का मतलब हो गया रॉ स्कोर, वो अगर 60 आया है तो जब मैंने इस बात को फॉर्मूले में पुट किया यहाँ पे तो कैलकुलेशन करने पे 56.428 बन गया। रॉ स्कोर था 60 नंबर, 60 नंबर कम होके छप्पन दशमलव चार दो आठ नंबर बन गए, तो 60 में से नंबर कम हो गए हैं। इस तरह से यदि यही डाटा दिया हुआ है 80, 75, 48 और रॉ स्कोर 65 है इस केस में, लेकिन यहाँ पे अगर हम गौर करें तो ए वाई मतलब एवरेज ऑफ योर शिफ्ट 45 है, एवरेज ऑफ ऑल शिफ्ट 48 है। जब हमने इसको फॉर्मूले में पुट किया और कैलकुलेशन किया तो हमें पता चला 65 से नंबर 69.33 हो गए हैं, तो इस केस में नंबर बढ़ गए हैं। यानी कि हमें फॉर्मूले से ये बात जरूर पता चल रही है कि जितने हमारे नंबर हैं उससे कुछ नंबर बढ़ सकते हैं या कुछ नंबर घट सकते हैं। प्रथम पाली का रॉ स्कोर मान लेते हैं किसी स्टूडेंट का, किसी अभ्यर्थी का स्कोर 55 बन रहा है। टी ए का मतलब 0.1% of top student in all shift, मान लेते हैं वो 75 हैं, 0.1% बच्चे 75 नंबर लेके आए। टोटल 0.1% इन योर शिफ्ट मान लेते हैं वो 78 लेके आ गए, प्रथम पाली की बात हो रही है। ए ए हम जान चुके हैं 35 और ए वाई हम जान चुके हैं 36। जब मैंने इनको फॉर्मूले में रख के देखा तो तिरपन दशमलव जीरो नौ बन गया, यानी कि 55 नंबर से 53 नंबर हो गया है प्रथम पाली में। और यही स्कोर 55 नंबर यदि दूसरी पाली में देखा जाए, यही एवरेज रखा जाए तो कैलकुलेशन करने पे पता चला कि वह छप्पन दशमलव जीरो नौ दो हो गए। तो अब यहाँ पे हम दोनों पालियों का अध्ययन करें तो नंबर 55 और 55 दोनों के 55 नंबर आए हुए थे, लेकिन एवरेज ऑफ your shift प्रथम पाली में एवरेज जो था वो 36 था, जबकि द्वितीय पाली में 34 था। इस अकॉर्डिंग जब हमने फॉर्मूले से निकाला तो पहले 55 नंबर तिरपन नंबर में बदल गए और दूसरे केस में 55 नंबर छप्पन नंबर में बदल गए। तो normalization के कंसेप्ट से निश्चित तौर पर मार्क्स में फर्क पड़ने वाला है। जो नॉर्मल, जो रॉ मार्क्स रहेंगे, जो रॉ स्कोर रहेगा, उससे कुछ ना कुछ फ्लक्चुएशन जरूर होगा, कुछ ऊपर बढ़ सकते हैं तो कुछ नीचे भी आ सकते हैं। बहुत ज़्यादा अंतर normalization में नहीं आएगा कि हम सोच रहे हैं पचपन नंबर हैं और सत्तर हो जाएं, या किसी के सत्तर नंबर में से वो पचास नंबर हो जाएं, ऐसा नहीं होगा। तीन चार मार्क्स, दो चार मार्क्स का फर्क जरूर पड़ सकता है। तो उम्मीद है दोस्तों आप normalization के कंसेप्ट को समझ गए होंगे। यदि आपको पूरी तरह से कंसेप्ट समझना है तो आप फॉर्मूले पे जरूर जाएं, पहले उस फॉर्मूले को समझ लें अच्छे से, उसके बाद आप निश्चित तौर पर अपने मार्क्स की गणना भी इस बेसिस पे कर सकते हैं। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही रखेंगे, हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.